चीन में तबाही मचा रहे कोरोना वायरस के BF सात सब वेरिएंट के भारत में मौजूद होने की आशंका बढ़ गई है। गुजरात बायोटेक्नोलॉजी रिसर्च सेंटर ने शुरुआती परीक्षण के आधार पर यह बताया है कि दो पॉजिटिव मामलों में ओमिक्रोन का सब वेरिएंट BF सात मिला है। बता दें कि ये वही वेरिएंट है जिसने चीन में तांडव मचा रखा है। ये दोनों मामले अहमदाबाद और वडोदरा के हैं। रिपोर्ट से ये भी संकेत मिला है कि एक मामला हाल ही का है, जबकि दूसरा थोड़ा पुराना है। हालाँकि राज्य के स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों ने दावा किया है कि किसी भी मरीज में कोई गंभीर लक्षण फिलहाल नहीं दिखा है। वहीं टाइम्स ऑफ इंडिया की रिपोर्ट के मुताबिक रिसर्च सेंटर ने दो लोगों में मिले कोरोना वायरस की जीनोम सीक्वेंसिंग की जांच की थी। उसी डेटा से BF सात वेरिएंट होने के संकेत मिले हैं। बता दें कि अक्टूबर के महीने में चीन में दो नए और ख़तरनाक वेरिएंट BF सात और बी एक दो सात मिले थे। कुछ दिन बाद गुजरात बायोटेक्नोलॉजी रिसर्च सेंटर ने देश में इसके पहले केस का पता लगाया था। वहीं भारत के अलावा अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, ब्रिटेन और बेल्जियम में भी इस नए वेरिएंट के मामले सामने आ चुके हैं। अब आइए जानें BF सात सब वेरिएंट के लक्षण क्या हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार बी ए पाँच की तुलना में BF सात करीब अठारह प्रतिशत ज़्यादा तेज़ी से फैल रहा है। डॉक्टर्स का कहना है कि नया सब वेरिएंट फुल वैक्सीनेटेड और अच्छी इम्यूनिटी वाले लोगों को भी चपेट में ले सकता है। राष्ट्रीय तकनीकी सलाहकार ग्रुप माने एनटैग एजीआई के विशेषज्ञों के मुताबिक बदन दर्द इसका मुख्य लक्षण है। अगर किसी को लंबे समय से शरीर में दर्द हो रहा है तो उसे कोविड टेस्ट जरूर करा लेनी चाहिए। इसके अलावा भी कोरोना के दूसरे लक्षण जैसे गले में खराश, थकान, कफ और बहती नाक भी इस सब वेरिएंट के लक्षणों में शामिल हैं। अब सवाल ये उठता है कि कोरोना का ताज़ा सब वेरिएंट ओमिक्रोन से कितना खतरनाक है। इसके जवाब में आपको बता दें कि ये वेरिएंट वैक्सीन को मात दे सकते हैं। माने अगर आप फुली वैक्सीनेटेड हैं फिर भी आप नहीं बच सकते हैं बिना इन्फेक्टेड हुए। साथ ही ये वेरिएंट संक्रमण के बाद शरीर के नए इम्यूनिटी सिस्टम को भी भेद सकते हैं।
हालांकि इसके ओमिक्रोन से अधिक गंभीर होने के फिलहाल कोई संकेत नहीं मिले हैं। हालांकि कभी-कभार कुछ बुजुर्ग, अस्वस्थ और वैक्सीन ना लगे लोगों में निमोनिया हो सकता है। वैसे ज़्यादा चिंता इस बात की है कि कभी भी एक नया वेरिएंट आ सकता है जिसके बारे में हमें कोई आइडिया नहीं है। फिलहाल चीन की राजधानी बीजिंग में कोरोना वायरस की वजह से लगातार मौतों की खबर सामने आ रही है। ट्विटर पर वायरल हो रहे वीडियोज में दावा किया जा रहा है कि वहां कोविड मरीजों और मरने वालों की संख्या इससे बहुत ज़्यादा है। कुछ समय पहले वहां की सरकार ने जीरो कोविड पॉलिसी में छूट दी थी। कहा जा रहा है कि उसके बाद से ही चीन में कोरोना के केस बेतहाशा बढ़े हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक चीन में बढ़ते कोविड मामलों की वजह से अस्पतालों में अफरा तफरी का माहौल है। कई वीडियो वायरल हो रहे हैं जिनमें अस्पतालों की ख़राब हालत और मुर्दा घरों में भीड़ देखी जा सकती है। हालांकि इन वीडियोज को लेकर कोई आधिकारिक पुष्टि हम नहीं कर रहे। विशेषज्ञों के हिसाब से चीन इस सर्दी में कोविड संक्रमण की तीन संभावित लहरों में से अभी पहली लहर का सामना कर रहा है। चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक keep searching for knowledge and try to be a kind person.